जय हिंद प्यारे बच्चों, स्वागत है आपका भारतवर्ष Classes में। प्यारे बच्चों, आपके विद्यालय में हर एक सप्ताह weekly test लिया जाता है और 2 september 2023 को class 5 का इंग्लिश और हिंदी का weekly test होना है। तो प्यारे बच्चों, इसी को ध्यान में रखते हुए भारतवर्ष Classes आप सभी के लिए शानदार तैयारी करवा रहे हैं और इसी में हम मॉडल सेट करते हैं। हमने पहले मॉडल सेट 1 को किया कि किस प्रकार के प्रश्न पूछे जाएंगे, चार विकल्पों में से आपको सही विकल्प का चयन करना है। तो जितने भी बच्चों ने मॉडल सेट 1 को नहीं देखा है तो उसे जल्दी से आप देख लीजिए बच्चा। इसमें हम मॉडल सेट 2 को करेंगे, ठीक है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बच्चा। आपको प्रत्येक प्रश्न के <clears throat> चार विकल्प दिए जाएंगे, जिस तरह चार विकल्प आपके परीक्षा में पूछे जाते हैं और इन विकल्पों में से आपको सही विकल्प का चयन करना है। चलिए प्रारंभ करते हैं। पहला प्रश्न आप सभी के सामने है, आपको इनमें से सही उत्तर को बताना है। हामिद के पास कितने पैसे थे? 3 पैसे, 3 रुपए, तीन तीस पैसे या 30 रुपया। सबसे पहले तो रुपया यहाँ था ही नहीं, तो रुपया वाला विकल्प को आप हटा दीजिए, इन दोनों को हटा दीजिए। 3 पैसे थे या 30 पैसे? 3 पैसे थे। कितने पैसे थे बच्चा? 3 पैसे। और 3 पैसे का हामिद ने क्या खरीदा था? तो 3 पैसे का हामिद ने चिमटा खरीदा था, लोहे का चिमटा अपनी दादी के लिए, ठीक है। तो पहले का उत्तर ए होगा। दूसरा प्रश्न देखिए, दूसरा प्रश्न दे रखा है, हामिद किसकी गोद में सर रखकर सोता था? बताइए, जो हामिद है वो किसकी गोद में अपने सर रखकर सोता था? अपनी दादी का, अपनी दोस्त के, अपनी माँ के, अपनी नानी के। तो यहाँ पे आपने पाठ पढ़ा है ईदगाह। ईदगाह में आपने पढ़ा कि जो हामिद है वो अपनी दादी अमीना की गोद में सर रखकर सोता है। तो विकल्प ए सही होगा। उनके जो मम्मी पापा नहीं होते हैं वो अपनी दादी के सर पे, अपनी दादी के गोद में सर रखकर सोता है। चलिए प्रश्न संख्या 3 को पढ़िए। प्रश्न संख्या 3 दे रखा है, गुरु गोविंद दो खड़े पंक्तियों को पूरा कीजिए। यहाँ पर कबीर के दोहे में आपने पढ़ा है गुरु गोविंद दो खड़े, उसके बाद की कौन सी पंक्ति है? विकल्प दे रखा है काके लागू पाए, बलिहारी गुरु आपने, गोविंद दियो बताए। इनमें से कोई नहीं। बताइए क्या होगा, ए, बी, सी या डी? सही विकल्प है बच्चा ए, गुरु गोविंद दो खड़े काके लागू पाए। उसके बाद ये दोनों पंक्तियां आएगी, बलिहारी गुरु आपने जिन गोविंद दियो बताए। यानी कबीरदास इन पंक्तियों में कहते हैं कि हमारे सामने गुरु यानी हमारे शिक्षक, गोविंद हमारे भगवान, यदि हमारे सामने भगवान और गुरु एक साथ खड़े हों तो हमें किसे प्रणाम करने चाहिए? बलिहारी गुरु आपने जिन गोविंद दियो बत, इस पर हमें अपने गुरु जी को प्रणाम करना चाहिए, क्योंकि गोविंद से हमारा परिचय हमें गुरु ने ही करवाया है।
चौथा प्रश्न, हमें कैसी वाणी बोलनी चाहिए? कर्कश वाणी, मधुर वाणी या इनमें से कोई नहीं? हमें मधुर वाणी बोलनी चाहिए, है ना। ऐसी वाणी बोलिए मन का आपा खोए, औरन को शीतल करें आपहु शीतल ओए। एकदम मधुर वाणी बोलना चाहिए कि यदि कोई क्रोधित व्यक्ति भी है, गुस्से में भी है, तो उसका भी गुस्सा शांत हो जाए और अपने आप को भी सुख हो। प्रश्न संख्या पांचवा, तरवर फल नहीं खात है सरवर पियही ना। अब यहाँ पे खाली स्थान को आपको भरना है, पानी, फल, फूल या इनमें से कोई नहीं। बताइए, तरवर फल नहीं खात है, तरवर बोलते हैं पेड़ को, पेड़ फल नहीं खाता है। सरवर, सरवर पियही न पान, सरवर यानी तालाब, तो तालाब क्या नहीं पिएगा? पानी नहीं पिएगा। विकल्प ए, यानी तरवर फल नहीं खात है सरवर प्याही न पान, कही रही पर काज हित संपत्ति सचहि सुजान। इसका अर्थ यह हुआ कि तरवर ना तो अपना फल खाता है, यानी पेड़ अपना फल स्वयं नहीं खाता, ना ही तालाब अपना पानी स्वयं पीता है। इसी प्रकार सज्जन पुरुष दूसरों के हित के लिए धन का संचय करते हैं। छठा प्रश्न, मुखिया कैसा होना चाहिए? यहाँ पे है मुखसा, नयनसा, जीभसा। मुखिया की तुलना मुख से कर रही है कि मुखिया मुखसा होना चाहिए, जो खाने पीने में तो एक हो मगर शरीर के सभी अंगों की रक्षा और सुरक्षा करता है। सातवां प्रश्न, कोको की तस्तरी में कितनी रोटियां थी? एक रोटी, दो रोटियां, तीन रोटियां, चार रोटियां। बताइए, आपने यहाँ पे पढ़ा होगा पाठ चावल की रोटियां, तो उसकी तस्तरी में कितनी रोटियां थी? वेरी गुड, चार रोटियां थी। और वह उसे बचाने के लिए हर संभव प्रयास करता है, परंतु वह उसे नहीं बचा पाता है। यहाँ पे सही विकल्प क्या है बच्चों? चार रोटियां। आठवां, मिम्मी कोको के लिए क्या लेकर आई थी? चावल की रोटियां, बेसन के लड्डू, केले के पापड़ या कुरकुरे पकोड़े? क्या लेकर आई थी? तो वह केले के मोटे मोटे पापड़ लेकर आई थी। यहाँ पे होगा सी, केले के पापड़। नौवां प्रश्न, पिताजी स्वर्ग का पानी रोकने गए हैं, इसका क्या अर्थ है? पिताजी छाता लेकर गए थे, पिताजी छप्पर ठीक कर रहे थे, पिताजी खेत गए थे या इनमें से कोई नहीं? क्या होगा सही उत्तर? सही उत्तर होगा बी, पिताजी छप्पर ठीक कर रहे थे, तो वो स्वर्ग का पानी रोकने गए थे। छप्पर कहाँ की ठीक कर रहे थे? तो गोहाल की छत चू रही थी, उसके छप्पर वो सही कर रहे थे, यानी स्वर्ग का पानी रोक रहे थे। भाई के विषय में बोलती है कि भाई एक से दो करने गए हैं, यानी रेंगनी के पौधे काटने गए हैं, तो यदि उसे छुइएगा तो करंट यहाँ पे जख्म लगेगा ही, चोट लगेगी ही। माँ के बारे में बता दी है कि माँ एक का दो करने गई है, यानी वो दाल को पीसने गई है, है ना। जो अरहर का दाल होता है उसे दड़ने गई है, तो एक का दो हो जाएगा। और लड़की अपने विषय में बताती है कि मैं एक से सारा देख रही हूँ, यानी एक चावल से पूरा देख रही हूँ कि भात पका है या नहीं पका है। ठीक है। दसवां प्रश्न, लड़की का बहुवचन रूप क्या होगा? लड़कियाँ, लड़के, लड़का या लड़कियाँ। यहाँ पे सही विकल्प है ए, लड़की, यानी एक लड़की के बारे में बोला जा रहा है। लड़कियाँ यानी बहुत सारी, एक से अधिक, दो तीन चार जितनी भी हो सकती है। तो बच्चा ये थे दस मोस्ट इम्पोर्टेंट प्रश्न। आप सभी को बताइए इन प्रश्नों में से कौन से प्रश्न गलत हुए और कौन से सही हुए, और जिसका सही दस में से दस सही हुआ आपको ढेरों बधाइयाँ बच्चा। आप नए हो तो प्लीज़ भारतवर्ष Classes को सब्सक्राइब जरूर कीजिए, आपको इसी प्रकार की वीडियो मिलते रहेगी। Thank you.